Hello guys, tasty home cook में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और स्पाइसी मटर के छोले। इससे पहले आपने चना का छोला काफ़ी खाया होगा, लेकिन मटर का जो छोला है ना वो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए आज की रेसिपी को शुरू करते हैं। आप इस तरीके से एक बार मटर का छोला बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर मैंने लिया हुआ है मटर, ये 400 ग्राम मटर है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा ना, छोला बनाने के लिए मटर को भिगोना होगा। जब मटर अच्छी तरह से भीग जाएगी कुछ इस तरीके से, मैंने पहले से भिगा के रखा हुआ था। ये मटर मेरी जो है ना बढ़िया से भीग करके तैयार है। गर्मी के मौसम में एक घंटे में मटर बढ़िया से भीग जाती है। चलिए अब इसे हम बॉईल करने के लिए चलेंगे। एक कुकर रख देंगे हम गैस पर और उसमें हम ऐड कर देंगे मटर को। तो मटर जो है ना भिगा देंगे और फिर अच्छी तरह से उसे वॉश भी कर देंगे ताकि जो भी धूल मिट्टी हो वो निकल जाए। मटर ऐड करने के बाद ऐड करेंगे इसमें हम एक छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। इसी के साथ जो है इसमें हम ऐड कर देंगे चार पांच लौंग। इस रेसिपी के लिए आप खड़े मसाले अपने मनपसंद यूज़ कर सकते हो, जो भी खड़ा मसाला आप पसंद करते हो वो। इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे आठ दस काली मिर्च के दाने और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे एक टुकड़ा दालचीनी का, इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे दो तेज पत्ता और फिर इसी के साथ इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, इससे बहुत ही बढ़िया जो है ना हमारे मटर का कलर दिखेगा। तो मैंने यहाँ पर आधा चम्मच लिया हुआ है। ऐड करने के बाद जो है ना हम साथ में डाल देंगे नमक। तो यहाँ पर मैं अभी आधा चम्मच नमक का यूज़ कर रही हूँ। इसी के साथ जो है ना अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक लीटर पानी। इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, यूज़ में लाएंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर एक लीटर पानी का यूज़ किया हुआ है। सभी चीज़ों को बढ़िया से पहले मिक्स कर देंगे और फिर गैस ऑन करेंगे, कुकर का कैप लगा देंगे और दो सीटी बजने तक हम पकाएंगे। तो लगभग 10 मिनट का समय जो है हमें टोटल लगेगा। 10 मिनट बाद जो है मैं कुकर को साइड में रख रही हूँ और कैप निकालेंगे। कुकर हमारा ठंडा हो गया है। तो ये देखिए बढ़िया से हमारी मटर पक चुकी है। मैं आपको ना चम्मच से दिखाती हूँ। ये देखिए बढ़िया एक अलग अलग पीस दिख रही है ना मटर, हाथ से प्रेस करके चेक कर लेंगे, बढ़िया से पक करके तैयार है हमारी मटर। इससे ज़्यादा हमें मटर पकाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब मसाला रेडी करेंगे। तो एक कढ़ाई रख दिया है मैंने गैस पे गर्म होने के लिए। इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप जो भी कुकिंग ऑयल पसंद करते हो ना आप वो यूज़ कर सकते हो। जब ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा ना, गैस का फ्लेम लो रखेंगे। फिर ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा क्रैश होने के बाद जो है इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा हींग। हींग से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, तो अगर आप फ्लेवर हींग का पसंद करते हैं तो आप ज़रूर यूज़ करिएगा। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा बारीक चॉप की हुई प्याज।
प्याज डालने के बाद जो है ना, इसे में डाल देंगे हम दो हरी मिर्च, बीस से जो है ना कट लगा के मैंने लिया हुआ है। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और लगभग एक मिनट तक पकाएँगे। जैसी प्याज हल्की सी सॉफ्ट हो जाएगी, फिर हम इसमें ऐड करेंगे प्याज की प्यूरी। तो मैंने यहाँ पर तीन प्याज को ग्राइंड करके प्यूरी बनाया हुआ है। ऐड करने के बाद जो है ना, हमें इसमें ऐड करना है अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप प्याज में जो है ना ग्राइंड कर लीजिएगा साथ में डाल के। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और लगभग तीन चार मिनट तक पकाएँगे जब तक कि प्याज अच्छी तरह से पक नहीं जाती है, यानी प्याज का जो प्यूरी है वो अच्छी तरह से पक नहीं जाता है। तो आप यहाँ पर चार मिनट बाद देख पा रहे हैं कि लाइट ब्राउन सा कलर दिख रहा है, सभी चीज़ बढ़िया से पक के रेडी हो गया है। ऐड करेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आप थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हो। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे एक चम्मच छोला मसाला, आप कोई भी छोला मसाला ले सकते हो, यानी किसी भी कंपनी का। इसी के साथ जो है ना, इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। इससे पहले हमने यूज़ किया है हल्दी पाउडर का, इस बात का ध्यान रखेंगे। और इसी के साथ जो है ना, इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इससे बहुत ही प्यारा सा कलर आएगा हमारे छोले का। सभी चीज़ों को हम पहले मिक्स कर देंगे ताकि मसाले हमारे जले नहीं। तो ये देखिए, मैंने बहुत ही बढ़िया से मिक्स कर दिया है सभी चीज़। और अब हम इसमें बाकी जो बची हुई चीज़ें हैं उनको ऐड कर देंगे। जैसे कि मैंने लिया हुआ है एक चम्मच धनिया पाउडर। अब हम वापस फिर से सभी मसाले को मिक्स करेंगे और कुछ सेकंड तक पकाएँगे। जैसे मसाले से सौंधी सौंधी सी खुशबू आना शुरू होगी ना, ऐड कर देंगे टमाटर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर चार टमाटर को ग्राइंड करके पेस्ट रेडी किया है। ऐड करने के बाद मिक्स करेंगे और इसको भी हम चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे जब तक कि अच्छी तरह से पक ना जाए और ऑयल जो है ना अलग अलग ना दिखने लगे। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा दिख रहा है ना, ऑयल अलग अलग दिख रही है, मसाले का कलर चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे मटर जो हमने बॉईल करके लिया हुआ था। सभी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे और अब जो है ना हमें इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जितना हमने पानी डाला हुआ था ना पहले, उतना ही नॉर्मल पानी था। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। मटर को पकाते समय हमने नमक डाला हुआ है, इस बात का भी ध्यान रखेंगे। और मिक्स कर देंगे नमक को अच्छी तरह से। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और हमें जो है ना कैप लगा के दो तीन मिनट तक पका लेंगे ताकि मसाला और मटर अच्छे से पक जाए तो मटर के अंदर मसालों का फ्लेवर आ जाए। दो मिनट बाद मैंने कैप उठाया हुआ है, बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही है। छोला को हम मिक्स कर देंगे तो मुझे यहाँ पर इतना ग्रेवी चाहिए छोला में, इसीलिए मैंने इतना रखा हुआ है। तो ऐड कर देंगे इसमें हम खट्टा फ्लेवर के लिए एक चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर डालने के बाद सभी चीज़ों को पहले हम अच्छी तरह से करेंगे मिक्स।
तो ये देखिए बढ़िया से मिक्स हो गया है ना, फ्लेम ऑफ कर देंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी हमारे छोले से। ऐड करने के बाद जो है थोड़ा सा फ्रेशनेस के लिए आप हरी धनिया की पत्तियां यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैंने ऐड किया हुआ है। और सभी चीज़ों को बढ़िया से करेंगे मिक्स। ये हमारा मटर का बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट छोला बन करके तैयार हो चुका है। इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इस छोला को पूरी, पराठा, रोटी, चावल किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो। खाने में बहुत ही टेस्टी है। उम्मीद है आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही रेसिपी आपको मिलती रहे। और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं इस वीडियो को तो फेसबुक पेज को फॉलो करिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी में। Bye guys.